इसमें भी डेटा सर्कूलर ट्राक्स की फॉर्म में स्टोर होता है, जैसा के आम म्यूजिक रेकॉर्ड्स में किया जाता है इनकी स्टोरिज कपैसिटी फ्लॉपी डिस्क से ज्यादा होती है यानि इसमें हम बहुत ज्यादा डेटा स्टोर कर सकते हैं अगर इतनी कपैसिटी हम फ्लॉपी डिस्क से बनाने की कोशिश करें तो 30 से 60 हजार फ्लॉपी डिस्क की जरूरत होगी यानि हम हार्ड डिस्क के जरीए कम्प्यूटर में बहुत सा डेटा जिसमें टेक्स्ट, इमेजिज, ओडियो और वीडियो वगारा शामिल हैं आसानी से स्टोर कर सकते हैं ये इसलिए मुम्किन है क्यूंके हार्ड डिस्क में स्टोरिज कपैसिटी बहुत ज्यादा होती है जैसा के आप जानते हैं फ्लॉपी डिस्क में हम डेटा आसानी से एक जगा से दूसरी जगा ले जा सकते हैं ये सहुलत हार्डिस्क में इतनी आसानी से मोहिया नहीं है। ताहम एक floppy disk हार्डिस्क की निस्पत जल्द खराब हो जाती है क्यूंकि वो एक नर्म मिटीरियल से बनी होती है। जबके हार्डिस्क एक सख्त मिटीरियल से बनने की वज़ा से साल हा साल चलती है। हार्डिस्क भी मेगनेटिक डिस्क हैं इसलिए अगर इनके पास कोई स्ट्रॉंग मेगनेट ले जाएंगे तो डेटा या आपकी स्टोर की हुई इन्फरमेशन खराब या जाय हो जाएगी। इसी तरहां हार्डिस्क को बहुत ज़्यादा दर्जा हरारत और आग से दूर रखें। सेकंडरी स्टोरिज डिवाइसिस की एक और आहम टाइप ऑप्टिकल डिस्क कहलाती है। इसे उप्टिकल डिस्क इसलिए कहा जाता है क्यूंकि इसके ऊपर डेटा लिखने के लिए लेजर का इस्तेमाल किया जाता है। आप्टिकल डिस्क भी फ्लॉपी डिस्क की तरहां आसानी से एक जगह से दूसरी जगह ले जाई-जासकती है। Optical Disk की आम इस्तमाल होने वाली टाइपस में CD-ROM, Write-Once, Read-Many Disks, Rewritable CDs और DVDs शामिल हैं। आईए इसकी पहली टाइप यानी CD-ROM के बारे में देखते हैं। CD से मुराद है Compact Disk, ये भी एक डिस्क की शकल की होती है। इसके साथ ROM का लवज इसलिए लगाया जाता है, क्यूंकि जिस तरहां Primary Storage में ROM से सिर्फ Information रीड कर सकते हैं, इसी तरहां इस डिस्क से भी हम Information सिर्फ पढ़ सकते हैं और कुछ लिख नहीं सकते। ये देखें, आपको मार्किट में जो Audio और Video CDs नजर आ रही हैं, ये सब CD डिस्क ही हैं। हो सकता है, आपने इन ही Audio या Video CDs पर कुछ Music भी सुना हो और कुछ फिल्म्स भी देखी हो। ये देखिए, ये Optical डिस्क की एक और टाइप है, जिसे Warm डिस्क यानि Write Once, Read Many डिस्क कहा जाता है। ये भी Compact डिस्क ही हैं, ये देखने में भी बिलकुल CD-ROM जैसी ही लगती हैं। इन CDs पर आप Information सिर्फ एक दफा राइट कर सकते हैं। यानि एक दफा Information राइट करने के बाद, दोबारा इस CD पर कोई भी Information नहीं लिखी जा सकती। ताहम इस CD पर Store किया हुआ डेटा आप बार-बार Read कर सकते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि एक दफा डेटा या Information राइट करने के बाद, ये CD, CD-ROM की तरहां काम करती है। इस तरह की CDs आप अपने जरूरी प्रोजेक्ट्स या काम को Store करने के लिए इस्तमाल कर सकते हैं। अब जो Optical Disc की टाइप आप देख रहे हैं, इसे Rewritable CDs कहते हैं। जैसा के नाम से जाहर है, ये वो CDs हैं जिन पर Floppy Disk या Hard Disk की तरह न सिरफ डेटा राइट कर सकते हैं, बलके इसे Change या Remove भी किया जा सकता है। यानि आप इन CDs पर बार-बार Information या Data, Write और Read दोनों कर सकते हैं। आम तोर पर CD-ROM, Warm Disk और Rewritable CDs पर 650 MB से लेकर 800 MB तक का Data स्टोर किया जा सकता है। चुँके इसकी Capacity Floppy Disk से ज्यादा है और Rewritable CDs भी मौजूद हैं। इसलिए इनकी मदद से हम ज्यादा Data एक जगा से दूसरी जगा आसानी से Transfer कर सकते हैं। इन CDs को इस्तमाल करते हुए खास खयाल रखें कि इन पर Scratches न पड़ें ताकि आपका Data जाया ना हो। रोजमर्रा जिंदगी में बहुत सा ऐसा Data होता है जो एक CD पर पूरा नहीं आता। खुश किस्मती से हमारे पास DVD मौजूद हैं। अपको ये जानकर हैरत होगी कि DVDs के इजाद करने का मकसद वीडियो को स्टोर करना था। इसलिए पहले इसको Digital Video Disc कहा जाता था। ताहम इसके बनाने वालों ने इसका नाम Digital Versatile Disc इसलिए रख दिया क्यूंके इसमें ना सिर्फ वीडियो बलके टेक्स्ट और ग्रैफिक भी स्टोर की जा सकती हैं। ये लगती तो आम CDs की तरह है, मगर इनकी स्टोरेज कपैसिटी आम CDs के मुकाबले में कई गुना ज्यादा होती हैं। DVDs की दो अकसाम होती हैं, एक को DVD ROM कहते हैं और दूसरे को DVD RAM कहते हैं। DVD ROM भी CD ROM की तरह काम करती हैं, यानि इस पर से information सिर्फ read की जा सकती हैं, इसे modify या remove नहीं किया जा सकता। मसलन किसी DVD ROM पर स्टोर की हुई मुवी आप देख तो सकते हैं, मगर किसी नई मुवी को इस DVD में स्टोर नहीं कर सकते हैं। DVD RAM, Rewritable CDs की तरह काम करती हैं। यानि इन में आप ना सिर्फ data read कर सकते हैं, बलके इसमें आप नया data या information स्टोर भी कर सकते हैं, और पहले से मौजूद data remove भी कर सकते हैं। आम तोर पर एक DVD पर 4.7 GB या 9.4 GB की information स्टोर की जा सकती हैं। DVDs भी CDs की तरहां आसानी से एक जगा से दूसरी जगा ले जाई जा सकती हैं। ये एक आहम स्टोरिज डिवाइस है, जिसे magnetic tape कहा जाता है। ये देखिए, ये एक आहम audio cassette जैसी ही है। जबके magnetic disk और optical disk में ये जरूरी नहीं होता के पहले स्टोर किया हुआ डेटा पहले ही पढ़ा जाए। इसकी storage capacity बहुत ज़्यादा होती है और इस पर आप data या information की एक copy बना कर लंबे अरसे के लिए महफूज कर सकते हैं इस बात का खयाल रखें कि ये tapes किसी strong magnet से दूर रहें ताके आपकी stored information जाय ना हो आईए अब एक छोटी सी exercise कर लें आपके सामने lesson screen के दाई जानिब उपर की तरफ कुछ information पड़ी है इस information का size 4MB या तकरीबन 4000K भी है lesson screen या screen के निचले हिसे पर कुछ storage devices नजर आ रही है आप इस information को drag करके उस storage device पर ले जाएं जहां ये बाअसानी store हो सकती है बहुत खूब आपने सही storage device को पहचान लिया है अब ये एक और information है जिसका size 9GB वेरी गूड आपको storage capacity का concept समझ में आ गया है आईए अब ज़रा देखें कि आप मुख्तलिफ गिस्म की storage devices को कितना पहचानते हैं लेसन स्क्रीन के दाएं जानिब बहुत सारी storage devices नजर आ रही हैं और यहां दाएं जानिब एक box है आपने हदायात के मताबिक मतलूबा storage devices को ड्रैग करके इस box पर लाना है तो चलिए पहले आप temporary storage devices को ड्रैग करके इस box पर ले जाएं अब आप ऐसी device को ड्रैग करके लाएं जिस पर कुछ write नहीं किया जा सकता अब जो devices उपर रह गई हैं इसमें से उस device को ड्रैग करके box पर लाएं जिस पर सबसे ज्यादा data या information store की जा सकती है Congratulations! आपने storage devices को पहचान लिया है इस lesson में हमने मुख्तलिफ storage devices के बारे में मालूमात हासल की मसलन RAM, ROM Magnetic disk यानि hard disk, floppy disk Optical disk यानि CDs, DVDs और कुछ और storage devices वगईरा झाल के वगई दो माल जा जा रहासल के वगईरा झाल किक को अपने बारे में जा है किक को बारे में है